जाब मुथ उनकी है दिन पर करें जबारा अफसोस वरना यूतों हर्षक्स आया है दिन्या में मरने के लिए आज सितामरी के एक बड़े शुफी संथ एक बड़े पहुचे हुए एक ऐसे बुजब की मौत हुई है जिनके मौत के बाद पूरा बिहार मातम में है और मैं इसका मरी के मधवन में हूँ आप देख सकते हैं कि यहां पर कचितों से इक कबर बनायी जा रही है बहत खुमशत कबर बनायी जा रही है ये कबर सितामरी के मद्वन बगान रहा रही है ये कबर मुफ्ति अलामा जटाऊल्लाजसाजाब रहुतолियाहले का ये कबर बनाया जा रहा है इनके मुड़ड़ाइन अलग अलग नामों से जानते हैं बहुत सारे इनके उपनाम है और बहुत पहुंचे हुए अल्लावाले थे, कल करनात्का के गुलबरगा में इनका इंतकाल हुआ, इनका दिहान्त हो गया है, और बाइरोड एम्बुलेंस द्वारा, इनके जिस मुबारक को लाए जा रहा है, आप देख सकते हैं, कि ये उनका खानका था, ये जो एरिया है, ये जो घर का इरिया है, ये इनका खानका था, और यहाँ पर कच्छी वीटों से उनके लिए, एक मकबरा टाइप का कब तयार की जा रही है, आप देख सकते हैं, कि मैं इसलिक सितामरी के मजवन में हूँ, और यहाँ पर हज़रत मुफ्ती अल्लामा, जकाईल्ला साहब, द उसलिक साहब, कबर मुवारत तयार किया रहा है, हम बात करते हैं, कौन थे हैं, हज़र जकाईल्ला साहब, और इनके जो चाहने वाले जो मुरिदान है, वो पूरे हंदुस्तान में हैं, पूरे बिहार में, आप देख से रहे हैं, कि जो मुस्लिम सुनी मसलब को मानने वाए लोग हैं, उनमें इनकी खासी पकड़ रही है, और बड़े सुफिसंत कहे जाते हैं बिहार के, और ये करनादका में थे किसी प्रग्राम में, वहीं अचानक दिल का दौरा पढ़ने से इनका इंतकाल हो गया, और बाइरोड इनके जनादर सरीफ को मनाय जा रहा है, बड़ी जब कोई फकीर मरता है, जब कोई फकीर गुजरता है, जब कोई ऐसा सक्स गुजरता है, जिसने इनसानित के लिए काम किया हो, जिसने अपने दर्द को खतन करके औरों की दर्द की परवा की हो, जिसने दूसरे को मरहम लगाने की कुशिश की हो, जिसने अपने जिन्दगी को फानी बना करके दूसरे की जिंदगी में रौशनी लानी चाहे हो ऐसे लोगों की जिंदगी करांती हो जाती है और ऐसे लोगों के पीछे पूरी दुनिया हुजून बनकर चलने लगती है हम बात कर रहे हैं हज़त अलामा मुष्थी किबला जकाउल्ला साब रामतुल्ला काले के बारे में जिनका कल इंतकार हो गया है और कल बाइडोट जब उनकी जिस मबारक को यहां लाई जाएगी तो कल दिन के 10 बजे सुमवार को चितामरी के मधवन में मधवन जो शहर से लगा हुआ है इसी मधवन में उनके जनाजे की नमाज अदा की जाएगी और जनाज इते हें मिट्टी के गिरादे से जो मुस्ली प्रंपरा है सुली प्रंपरा है इसमें पक्टे हीटो से कब तयार नहीं होता है कच्छी लिटों से तयार होता है और सेमिंट के जगह पे गिलाबे का इस्तमाल के जा रहा है लेकिन बरवी खुब्सूर्थी के साथ यह कब तयार की जा रही है इस कब के अंदर एक टाक भी बनाया गया है और इसी में उनके जिस मुबालक को इठाए जाएगा ह नहीं हमारे साथ उनके चांहेवाले इतने सारे मुखवाइं हैं तमाम लोगों का आना यहां पर शुरू हो गया है लोग जमा हो रहे है हम बात करते हैं अदर के बारे में आप हैं हजज़त मुला नसीम साहब कौन थे हज़़द हज़द की सखस्षिए क्या थी हज़द ने किन किन कामों को अंजान दिया और एतनी दिवान ये क्यों है जी असलाम आलेकुम रहमतुल्लाही टाला वबरकातु हूँ आपके चैनल के माधियम से मैं पूरी हिंदुस्तान के मुसल्मानों से कहने चाह रहा हूँ के ताजुल्गुर्बा हजरत अलामा मुफ्ती मुहम्मद जकाउल्ला सहाब कि बला अलेही रहमा वर रिस्वान की शख्सियत जो है वो मुहताज तारुफ नहीं है हिंदुस्तान के बड़े उल्मा में इनका शमार होता था और इन्हों ने दीनों मिल्लत के लिए जो काम किया है वो बाकरी काबिले तारीफ है और मैं ये दावे के साथ कह सकता हूँ कि हजरत की शख्सियत बहुती मौतबर शख्सियत थी और गिने चुने उल्मा में शमार किये जाते थे और अल्ला तबारिक बारगा के ये मकबूल तरीन बंदों में से एक बंदा है आज बहुती अफसोस के साथ मुझे कहना पर रहा है कि उनका इंतकाने पुर्मलाल हो गया हम सब गमस्दा है कल सुमवार को दस बजे उनके जनाज़े की नमाज अदा की जाएगी तो मैं अर्ज करना चाहूंगा तमाम आमतल मुस्लिमीन से कि सारे लोग हज़रत के जनाज़े की नमाज में शिर्कत फरमाएं और सवाबे दारेन हासल करें और हज़रत के आला मरातिब के लिए अल्ला अर्ब लिज़त की बारगा में दौाभी फरमाएं हज़रत के चाहने वाले लोग कहां कहां से आ रहे हैं और सुना है मैंने कि कई स्टेट में हज़रत के दिवाने लोग मुझे हैं दी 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 बिला शक को शुबा हज़रत के चाहने वाले और हज़रत के मुरिदीन हिंदुस्तान के गोशे गोशे में मौजूद है और कल जब उनके जनाज़े की नमाज अदा की जाएगी तो बिहार से खुस्सी तोर पर मुसल्मानों का एक हजूम होगा और हिंदुस्तान के तकरीबन हर इस्टेट से उनके जो मुरिदीन हैं और चाहने वाले हैं वो सब शरीक हो रहे है हज़रत ने किस-किस कारनामे को अंजाम दिया है यह जो दीवानगी है इसकी वज़ा क्या है इसके कभी वज़वात है एक तो तालीम एतबार से हज़रत ने जिन एदारों में खिए तो उनके बहुत सारे शागिर्द हैं जो बड़े बड़े ओल्मा है अकाबिर हैं जो दीन और मिल्लत के काम कर रहे हैं और हसरत सुफी किसम के थे रुहानी अलाज भी किया करते थे अगर कोई परिशान हाल होता इनके दरबार में आता कोई तुखाली हाँ तो बापस नहीं जाता था इनके ताविजात में अलाज तबारिक बड़ा ने वो असर दिया था कि अगर कोई परिशान हाल आता तो अपनी परिशाने के यहां से दूर करके ही जाता था और उनके जो चाहने वाले हैं वो यही वज़ा है कि दोने दीवे मिल्लत के जो काम किया और आमतल मुस्लिमीन के लिए जो काम किया और इनके जो आला किसम के अखलाग थे तो इनके आला किसम के अखलाग से लोग काफी मानूस और मतासिर है और इनके चाने वाले कोई कमी नहीं है मैं जो अमीद है हяз giraffe का इंतिकाल असलाम अलेकों रहिद अलाइक। हज़रत का इंतिकाल तौम उम्मत मसल्मा के लिए यह हम्जदा का यह ख़फ है यह झा पुर्जख को इसका यह गम और मलाल हो रहा है हम लोग यह दुआ करते है तो और वेधियां आने क मैं बिखर जाओंगा जन्जीर के करियों की तरह, मैं बिखर जाओंगा जन्जीर के करियों की तरह, और रह जाएंगे इस दस्त में जहंकार मेरे, इनसान चला जाता है, इनसान खत्म हो जाता है, इनसान मिटी में समा जाता है, लेकिन उनके जो काम होते हैं, उनके जो आमाल ह को एहसास दिलाता रहता है तुम दुनिया वालों को एहसास दिलाता रहता है मैं आपको बताओं कि कुछ ऐसरी थे हज़त मुफ्ती अलामा जकाउल्ला साहब तिब्लार अबतुलाल है जिनके इंटकाल के बाद आप देख सकते हैं कि इस तरह की कबरें बहुत कम मराई जाती ह हम जैसे कल सारे लोग हकीर मरते हैं घुजरते है हर दिन दुनिया में सैत्रों हजारों वालाक लोग चले जाते हैं लेकिन उनके कबरों की सजावट बनावट इस तरह के से नहीं होती है आपके आल, 아ुलाद, बाल, बच्चे प्चे तमाम लोग आपके मरते ही आपके दौ उस्वित नहीं बना पाते हो और यहीं वज़ा है कि हजरत जकाउल्ला सार गिल्ला रमतुल्ला अले जब आपने परदा फरमाया आपके जो ना आमाल थे आपने जो काम किये थे और उसका ये सिला है कि आपके मुरिदीन आपके चाहने वाई लोगों ने एक मिटिंग रखी ए जो ये खुशत धर होगा और इसे में हजरत जकाउल्ला सार के लिज़ा रमतुल्ला अले को लिटाया जाएगा और उसके बाद मैं समझता हूं कि यहीं बाकि जो मरिदीन होंगे वो आकर फातिया खानी क्या करेंगे फिसे मैं कहूं कि यूं तो दुन्या में कई साए लोग आते आओ जाते रहते हैं लेकिन जो अल्ला वाले होते हैं जो दूसरों की सोचते हैं जो गैरों की सोचते हैं जो औरों के लिए मरते हैं जो औरों के लिए खुद को फणा कर देते हैं ऐसे ही लोगों को हम हज़र्द जकाउल्ला के नाम से जानते हैं आप देख रहे हैं ध झाल झाल झाल